यदि आप ctet के एग्जाम में बैठने जा रहे हैं तो यह वीडियो आप सभी के लिए एक बोर्नवीटा वीडियो साबित होगी, क्योंकि इस वीडियो में टॉप 40 क्वेश्चंस hindi pedagogy के जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, हम एक-एक क्वेश्चन को स्क्रीन पर मिनिमम सेकंड में गुजारने वाले हैं। तो सभी बच्चे यह 40 प्रश्न पेडागॉजिकल कॉन्सेप्ट होगा, एक भी व्याकरण का कॉन्सेप्ट नहीं होगा। जबरदस्त तरीके से कंसंट्रेशन के साथ हर क्वेश्चन को उड़ा देना है और एग्जाम में फतेह कर देना है। तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। राष्ट्र हित में शिक्षा, this is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। तो पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर आ गया है। हर क्वेश्चन के लिए मिलेंगे 3 से 4 सेकेंड और ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट, ऐसे ऐसे ट्रिक्स हम बताएंगे जो हर पेडागॉजी को आप तोड़ सकते हो। 75 नंबर की पेडागॉजी आपके एग्जाम में आएगी। तो देखिएगा पहला क्वेश्चन क्या है, प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तकों में किस तरह की रचनाओं को स्थान दिया जाना चाहिए। हर स्टूडेंट को, भारत के हर स्टूडेंट से कहना चाहेंगे, कोई भी नोटिफिकेशन, मोबाइल में कोई डिस्टरबेंस नहीं होना चाहिए। याद रखें ये आपकी जिम्मेदारी है। अब देखिएगा हम ऑप्शंस पर अगर जाते हैं तो विदेशी साहित्य की रचनाएं क्या प्राथमिक स्तर की भाषाओं में निहित होनी चाहिए, उनको स्थान दिया जाना चाहिए। ऐसी रचनाएं जो बच्चों के परिवेश से जुड़ी हों और जिनमें भाषा की अलग-अलग छटाएं हों, जो प्रत्येक रूप से मूल्यों पर आधारित हों या केवल कहानियों अथवा कविताओं की बात करें तो उनसे संबंधित हैं। तो हम सिंपल सी बात जानते हैं कि केवल वाला हमें कॉन्सेप्ट कभी नहीं लेना है। और याद रखना है कि हमें ऑप्शन में जब भी कुछ भी नजर ना आए तो हमने आपको ट्रिकी वीडियो में यह बताया था कि जब भी क्वेश्चन पेपर में और क्वेश्चन हॉल में आप बैठे हो तो पॉजिटिव आंसर और सबसे बड़ा आंसर देखना है। ऐसी रचनाएं जो बच्चों के परिवेश से जुड़ी हों, जिनमें भाषा की अलग-अलग छटाएं हों, यानी अलग-अलग तरीके से बच्चा सीख सकता है। कितना जबरदस्त आंसर था। अगर नहीं भी पता था तो आप यहां पर एक बार क्या ले सकते थे भाई, सिंपल सी बात है, बड़ा आंसर आप लगा सकते थे। क्वेश्चन नंबर 2, बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति का विकास करने के लिए सबसे कम प्रभावी तरीका कौन सा है। अब देखो सबसे पहले क्वेश्चन क्या कह रहा है, हम क्वेश्चन के ऑप्शन को पढ़ने लगते हैं, हम क्वेश्चन को नजरअंदाज कर देते हैं। रियलिटी में क्वेश्चन ये पढ़-, पूछा गया है कि भाई जो आपका ऑप्शन है, मुझे इन ऑप्शन में ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जो सबसे कम प्रभावी हो मौखिक अभिव्यक्ति। मौखिक अभिव्यक्ति क्या होती है, जैसे हम दो बंदे खड़े हुए हैं और दो बंदों के बीच में कुछ वार्तालाप हो रही है, अब वो किसी भी टॉपिक पे हो रही है, तो उस वार्तालाप के अंतर्गत हमें कौन सा ऐसा ऑप्शन लेना है जो सबसे कम प्रभावी है, सबसे कम डेवलपमेंट की बात करता है। जैसे व्याकरण आधारित संरचना अभ्यास, अपने अनुभव का वर्णन करना, बातचीत करना, संवाद अदायगी। अब देखो किसी मंच पर हम संवाद करते हैं तो हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो ये आंसर नहीं होगा, हमें सबसे कम की बात कर रहा है तो ये तो आंसर सबसे ज्यादा है, इसमें तो भाषा का विकास सबसे ज्यादा होगा, मौखिक अभिव्यक्ति सबसे ज्यादा होगी।
बातचीत आप जब करते हो तो बातचीत भी कैसी होगी भाई, सिंपल सी बात है, आप बातचीत करोगे किस टॉपिक पर, दो घंटे, चार घंटे, दस घंटे, तो भैया ये भी आपका नहीं होगा। अपने अनुभव का वर्णन वही बात है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा ए के साथ, क्योंकि व्याकरण वाला क्वेश्चन निगेटिव होता है, यही सबसे कम प्रभावी होगा। व्याकरण वाला हमेशा निगेटिव ऑप्शंस पर क्लियर होता है। क्लियर है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हिंदी भाषा का मूल्यांकन करते समय आप सबसे ज्यादा किसे महत्व देंगे? Very very most important question. ऐसे कॉन्सेप्ट आज दिखाएंगे आपको जो यूट्यूब पर कहीं कॉन्सेप्ट आपको देखने को नहीं मिलेंगे। ये वादा है, गुरुजी वर्ल्ड केवल शिक्षक और शिक्षिका बनाता है, एक वैकेंसी पर हमेशा उसने फोकस किया है और हर बच्चे को शिक्षक और शिक्षिका बनाया है। इसलिए सब्सक्राइब करें अगर आपको भी शिक्षक और शिक्षिका बनना है, क्योंकि हम दूसरी वैकेंसीज पर कभी भी टारगेट फिक्स नहीं करते। हिंदी भाषा का मूल्यांकन करते समय आप सबसे ज्यादा किसे महत्व देंगे? तो आप भैया क्या सीखने की क्षमता का आकलन उस पर देंगे, बताइए क्या उस पर देंगे, या काव्य सौंदर्य पर, या निबंध लिखने की योग्यता पर देंगे, या फिर हम देखेंगे कि व्याकरण के नियम पर। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर जाएगा, इस क्वेश्चन का जो आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, क्योंकि सीखने के क्षमता का आकलन, बच्चा किस स्तर का है, क्या उसके आकलन करने में कोई कमी आ रही है या नहीं, बच्चा किस कैपेसिटी तक सीख सकता है, क्या यार बच्चे को और सिखाना है। तो सिंपल सी बात है, हमें काव्य सौंदर्य, निबंध लिखना, व्याकरण नियम, सभी निगेटिव वर्ड होते हैं। आगे बात करें, जितना ज्यादा अगर आप पॉजिटिव सोचोगे उतना जल्दी सीटेट क्लियर हो जाएगा। पॉजिटिव सोचना है, सीटेट क्लियर हो जाएगा, बच्चे को दंड नहीं देना है। एक बहुभाषिक कक्षा में आप किसे सबसे कम महत्व देंगे? बहुभाषिक कक्षा का मतलब क्या है कि प्रत्येक समुदाय से अलग-अलग घरों से बच्चे आते हैं और उस क्षेत्र का जो स्कूल है, जैसे आपके गांव में या आपके शहर में कोई स्कूल है सरकारी, और वो स्कूल में कक्षा है, उसमें प्रत्येक जाति के, धर्म के, हर संप्रदाय के बच्चे हैं, एक साथ में मिलकर बैठ के पढ़ते हैं, वही समावेशी शिक्षा है। और वो कक्षा जो है ना, बहुत सी भाषाओं से सम्मिलित है। अब इसमें किसको कम महत्व देंगे आप, तो जरा बताइएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर अगर देखा जाए तो हम देखेंगे ए, विभिन्न प्रकार का बाल साहित्य, विभिन्न प्रकार की सामग्री पॉजिटिव है, संस्कृति के संदर्भ में संवेदनशीलता, यानी जो आपका परिवेश है ये बहुत सांस्कृतिक होना चाहिए, तो बिल्कुल पॉजिटिव बात है, ये तो आंसर होगा नहीं, लेकिन आंसर चला जाएगा डी के साथ। क्यों? क्योंकि जब भी क्वेश्चन में पूछा जाए निगेटिव कि कम महत्व देंगे, तो हमें भी कभी याद रखना है, हमें कभी भी तुलना नहीं करनी है, हमें दो भाषाओं के बीच में तुलना नहीं करनी है। अगर तुलना कर दी आपने तो समझ लो क्वेश्चन गलत हो गया। बड़ा आंसर, सटीक आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव, भाषा क्या है? अब देखो ये क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार ट्रेंड करता है कि भाषा क्या है। विद्यालय में ही सीखी जाती है वही भाषा है, एक नियमबद्ध व्यवस्था है, सदैव व्याकरण के नियमों का ही अनुगमन करती है वही भाषा है क्या, या नियमों की जानकारी से ही निखरती है वही भाषा है? याद रखिएगा, हम सदैव और केवल को ले नहीं सकते क्योंकि ये पॉजिटिव वर्ड नहीं है। नियमों की जानकारी, क्या बच्चों की बात करें तो क्या बच्चे रूल सीख कर आते हैं क्या मां के गर्भ से? इसलिए याद रखिएगा कोई नियम नहीं होते, ठीक है ना। नियम की जानकारी जरूरी नहीं है कि कॉन्सेप्ट है, ये फार्मूला है तभी आपको सीखने पड़ेगा। हाँ, ये कह सकते हैं। अब देखो निगेटिव वर्ड, ये देखो ही, केवल ही, ऐसे वर्ड कभी नहीं लेने हैं। याद रखना है कि एक नियमबद्ध व्यवस्था है, बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है वैसे वैसे अपने एज के अनुसार, अपने स्तर के अनुसार समाज में एंटर करता है और सीखता है, है ना, यही भाषा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बच्चे विद्यालय आने से पहले, देखो यार अगर आंसर नहीं पता है ना तो ऑप्शन को ये देखो कि कौन सा नहीं हो सकता। तीन आंसर अगर कट गए, चौथा तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। बच्चे विद्यालय आने से पहले अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यवहारिक कुशलता के साथ आते हैं, या कोरी स्लेट होते हैं, भाषा का समुचित उपयोग करने में समर्थ नहीं होते हैं, या भाषा के चारों कौशलों पर पूर्ण अधिकार रखते हैं। बच्चे विद्यालय आने से पहले, बताइए क्या आंसर होगा? तो आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ए के साथ जाएगा। याद रखिएगा कि अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यवहारिक कुशलता के साथ आते हैं, तभी तो कहा जाता है, एनसीएफ ये कहता है कि बच्चा जिस परिवेश से आया है उसकी भाषा को सम्मान देना एक टीचर का दायित्व है, यानी मातृभाषा में बच्चे को सिखाना है। हमें याद रखना है कोरी स्लेट बच्चा कभी नहीं होता है, बच्चा समर्थ नहीं होता, ऐसा हम कह, कह पाएंगे क्या? नहीं। चारों कौशलों पर, चार कौशल का मतलब है लिखना, पढ़ना, सुनना, है ना, यही चीजें, बोलना, ऐसा पूर्ण अधिकार नहीं रखते, नहीं तो बच्चे क्यों आए। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन की कि भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। अब ध्यान देने की बात यह है कि इस क्वेश्चन को कई बार एग्जाम में देखा गया है, यह पेडागॉजिकल कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट को केवल आप अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? भाषा अधिगम प्रयासपूर्ण होता है, यही ऑप्शन को हमेशा सीटेट मारता है, यही ऑप्शन आपको भी मारना है। याद रखें सभी बड़े ऑप्शन है और सभी और सभी क्या है, सभी पॉजिटिव ऑप्शन है। क्लियर है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर एट, बहुत जबरदस्त कॉन्सेप्ट है। भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य क्या है? भाषा सीखने और सिखाने का उद्देश्य क्या है? दूसरों की बात समझना और सीखना, अपनी बात की पुष्टि के लिए तर्क देना, विभिन्न स्थितियों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, अपनी बात कहना और सीखना। तो हम ये कह सकते हैं कि भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य, भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य वही होगा कि जब आप किसी परिस्थिति में उस चीज का प्रभावी प्रयोग कर पाएं, उसको यूज कर पाएं, यही है ना भाषा। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा सी के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन, लॉक कीजिएगा, समय आपको मिलता है बीस सेकेंड। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य है? अब भाषा शिक्षण का उद्देश्य, अभी मैंने भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य पूछा था, अब कह रहा है कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो लैंग्वेज की बात कर रहा है, उसके शिक्षण का उद्देश्य है निजी अनुभव के आधार पर भाषा का सृजनशील प्रयोग करना, भाषा सीखते समय त्रुटियाँ बिल्कुल ना करना, भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को सही रूप से समझने की क्षमता को प्रोत्साहित करना या भाषा के व्याकरण सीखने पर बल देना। तो मैं कह सकता हूँ कि जो उद्देश्य होना चाहिए वो ऑप्शन नंबर सी पर जाएगा। क्या मैं कह सकता हूँ कि ऑप्शन नंबर सी पर इसलिए चला जाएगा, ए पर क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को सही रूप से समझने की क्षमता को प्रोत्साहन करना, हमने आपसे कहा था कि प्रोत्साहन करना, अवसर देना, ये पॉजिटिव आंसर होते हैं, सबसे पॉजिटिव आंसर। लेकिन निजी अनुभव के आधार पर थोड़ी ना कर सकते हो। क्या केवल निजी अ-, अ-, अनुभव होगा तभी आप भाषा का सृजनशील प्रयोग करेंगे क्या? नहीं ना, ये तो नहीं कह सकते आप। ऑप्शन नंबर जाएगा सी के साथ। क्वेश्चन नंबर टेन, भाषा अर्जन में महत्वपूर्ण है। क्या है भाषा अर्जन में महत्वपूर्ण? भाषा का शिक्षक होना चाहिए, भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग करना आना चाहिए, भाषा का व्याकरण होना चाहिए या फिर पाठ्य पुस्तक। हमने कहा पाठ्य पुस्तक तो कभी नहीं लेना है, व्याकरण कभी नहीं लेना। अब मेरे पास ऑप्शन नंबर फर्स्ट बचा है और ऑप्शन नंबर बी बचा है। अगर नहीं यहां पर आ रहा है तो बड़ा आंसर, सटीक आंसर लगा दो, क्या दिक्कत है यार। भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग अर्जन का महत्वपूर्ण यही है ना कि अगर आप किसी भी स्थिति में किसी भी चीज को प्रयोग कर लेते हो तो वही आपका आंसर हो जाएगा, वही भाषा आपने सीख ली है, वही एम पूरा हो जाएगा लैंग्वेज का, लैंग्वेज डेवलपमेंट का। आंसर चला जाएगा बी के साथ। आगे बात करें question number 11, very very most important. बच्चों की भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका क्या है? बच्चों की भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका लिखित परीक्षा है क्या? प्रश्नों के उत्तर देना है क्या? प्रश्न पूछना और पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना है क्या? या श्रुतलेख है? तो मैं कह सकता हूँ कि आकलन का सबसे जबरदस्त तरीका होगा बड़ा आंसर, पॉजिटिव आंसर। मेरी बात ध्यान रखना, ये बड़े आंसर और पॉजिटिव आंसर से ना आप कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन अपने अलग-अलग स्टूडेंट से आगे निकल जाएँगे, लाखों की भीड़ में आगे निकल जाएँगे, क्योंकि ये फंडा अपनाया अगर आपने 20 से 25 नंबर आपके बढ़ जाएँगे, क्योंकि ये GURUJI WORLD EXAM STUDY बहुत तजुर्बा रखता है, सालों का तजुर्बा है, क्योंकि वैकेंसी एक ही वैकेंसी पर फोकस करता है, केवल शिक्षक और शिक्षिका बनने की। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12, भाषा प्रयोग के विविध रूपों को जानने के लिए सर्वाधिक उपयोगी साधन कैसा हो सकता है भाई? लॉक कीजिएगा A B C D. Options के लिए मिलते हैं 10 सेकेंड। जबरदस्त, बहुत बढ़िया।
भाषा प्रयोग के विविध रूपों को जानने के लिए सर्वाधिक उपयोगी साधन जो होगा वो ऑप्शन नंबर जाएगा भैया ए के साथ, क्योंकि बाल साहित्य का विविध उपयोग करना यही दोस्तों सबसे सटीक बैठेगा। क्योंकि अगर बात करें संपूर्ण ज्ञान, बच्चे को संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए। क्या बच्चा प्रेशर की वजह से यार डिप्रेशन में चला जाएगा? सुंदर ढंग से छपी पुस्तकें पुस्तकें नहीं लेनी है। उच्च स्तरीय भाई लैंग्वेज को उच्च स्तरीय अगर छाप दोगे तो बच्चा कैसे जानेगा चीजों को, इसलिए आंसर जाएगा ए के साथ। क्वेश्चन नंबर तेरह, प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सिखाने का सर्वोपरि उद्देश्य क्या है? अब देखो, पहली बात तो मैं आपको बता देना चाहता हूं बच्चे किस लेवल के हैं। लेवल है प्राथमिक स्तर, बच्चों को सिखाना क्या है भाषा, और उसका एम क्या पूछा है। मुहावरे लोकोक्तियों का प्राप्त जो ज्ञान प्राप्त करना है यही होगा। कहानी कविताओं को दोहराने की कुशलता का विकास करना, तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास, या फिर अपनी बातों को दूसरे के समक्ष अभिव्यक्ति करने की कुशलता का विकास करना। अभी ऑप्शन हमने आपको पूरे नहीं दिखाए थे, अब ऑप्शन आपके सामने है, जरा बताइएगा आंसर क्या होगा। प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सिखाने का सर्वोपरि उद्देश्य क्या है? तो मैंने आपसे क्या बोला, मैंने कुछ ट्रिक बताई थी, आपको याद आई। मैंने आपसे ये बोला है, मैंने कहा भैया बड़ा आंसर और पॉजिटिव आंसर, यही उद्देश्य है, क्योंकि भाषा वो कैसी भाषा जो अभिव्यक्ति ही ना कर पाए। अगर अभिव्यक्ति करने की कुशलता का विकास हो चुका है, दूसरों को आप अपनी बात समझा पा रहे हो, तो वही विकास होने हो गया। सिंपल सी बात है, बच्चों को आप सिखा सकते हो। तो यही रियलिटी है, यही आंसर चला जाएगा, ऑप्शन नंबर चला जाएगा डी के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर चौदह, very very most important question, क्योंकि ये क्वेश्चन आईक्यू को चेक करेगा, IQ level question, IQ based question है। क्वेश्चन नंबर चौदह, लिखना क्या है? अब भाई लिखना क्या है, एक बेहद जटिल प्रक्रिया है क्या? एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त किया जाना है? एक तरह की बातचीत है क्या? यह एक अत्यंत यांत्रिक प्रक्रिया है, अत्यंत एक वर्ड निगेटिव है, एक बेहद जटिल प्रक्रिया, बेहद जटिल निगेटिव वर्ड है। एक अनिवार्य कुशलता, अनिवार्य ही कंपलसरी कर दिया है, नहीं। लिखना एक तरह की बातचीत है जो प्राथमिक स्तर की बात करता है, अनिवार्य कुशलता नहीं जिसे जल्दी प्राप्त किया जा सकता है। अरे भाई लिखना क्या जरूरी है कि बच्चे को यहां पर अनिवार्य कर दिया है कि भाई एक साल का बच्चा हुआ, दो साल का बच्चा हुआ, उसको लिखना आना चाहिए? ऐसा नहीं होना है जिसे जल्दी प्राप्त किया जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है भाई। यह एक बातचीत है भाई। बातचीत कैसी है? जब आप अपने घर पे बैठे होते थे बीस साल पहले, आपके बाबा जी क्या किया करते थे? आपके बाबा जी यहां से पोस्ट किया करते थे लेटर, और यहां पर कोई बैठा था, कोई बंधु बैठा था, कोई मित्र बैठा था, कोई रिश्तेदार था, उसको चिट्ठी जाती थी, कम से कम लगते थे एक महीना। तो वो क्या है, लिखना एक बातचीत हुआ करती है, है ना? ऑप्शन नंबर सी के साथ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अरे व्हाट्सएप देख लो यार, लिखते हो तो बातचीत हो, बातचीत हो रही है ना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कक्षा एक के बच्चे डॉट डॉट एवं डॉट डॉट से प्राप्त बोलचाल की भाषा के अनुभव को लेकर ही विद्यालय आते हैं।
कक्षा एक के बच्चे घर पड़ोस, घर परिवार, घर परिवार या घर परिवार। मैं क्यों बार बार रिपीट कर रहा हूं? क्योंकि इस कॉलम में यहीं से लिया जाएगा और इस कॉलम में ये लास्ट वाले वर्ड लिए जाएंगे। कौन सा आएगा? कक्षा एक के बच्चे घर परिवार, ये तो कंफर्म है क्योंकि घर परिवार तो चारों ऑप्शन में दिया गया है। घर परिवार एवं परिवेश से, याद रखिएगा परिवेश से, न कि पड़ोस से, परिवेश से क्या लेकर आते हैं? बोलचाल का अनुभव लेकर आते हैं। जो उनको एनवायरनमेंट मिलता है, पड़ोस नहीं है अगर एक ही घर बना हुआ है, परिवेश उसको कहते हैं जो अपने परिवार के लोग होते हैं, समाज में जो परिवार होता है, समाज में जो लोग रहते हैं, उनका बनाया हुआ एनवायरनमेंट। ठीक है, सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना गाइस। क्वेश्चन नंबर 16, फिलहाल एंजॉय से पढ़ते जाइएगा, सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। नए बच्चे तो आते रहेंगे, सब्सक्राइब हो या ना हो, आपके घर में खुशियां आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 16, कक्षा एक और कक्षा दो की शुरुआती समय में पढ़ने का प्रारंभ डॉट डॉट से और किसी डॉट डॉट के लिए हो। मतलब यह है कि कक्षा एक और कक्षा दो के शुरुआती समय में पढ़ने का प्रारंभ, इसमें से ऑप्शन यहां से भरा जाएगा और इसमें से ऑप्शन यहां से भरा जाएगा। याद रखिएगा, तो सोलहवें का जो आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर चला जाएगा ए के साथ। स्क्रीनशॉट ले लो। कक्षा एक और दो के शुरुआती समय में पढ़ने का प्रारंभ अर्थ से हो, अर्थ से, अक्षर ज्ञान नहीं, शब्द पहचान नहीं। अक्षर ज्ञान यार बहुत क्रिटिकल कंडीशन है। अक्षर ज्ञान जो है ना, अक्षर ज्ञान करवाओगे ना तो बहुत ज्यादा परेशान बच्चा हो जाएगा। नहीं, ये ज्ञा ज्ञानी ही है, ये ला लट्टू ही है, समझ रहे हो ना। बच्चा एक की बात कर रहा है, दो की बात, बच्चे को समझा सकते हो कि ये क्या है उसकी भाषा में, और किसी उद्देश्य के लिए हो, ये उसका आंसर होगा। ये क्वेश्चन बहुत जबरदस्त है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। 90% बच्चे यहां पर इस क्वेश्चन को गलत करने की कोशिश करेंगे। भाषा डॉट डॉट और डॉट डॉट का उत्तम साधन है, सुनने बोलने और सोचने का उत्तम साधन है, पढ़ने लिखने संप्रेषण का उत्तम साधन है, सोचने महसूस करने चीजों से जुड़ने का उत्तम साधन है, पढ़ने लिखने समझने का उत्तम साधन है। अगर मैं आंसर अभी लगाऊंगा तो आपको थोड़ा सा गुस्सा भी आएगा कि सर ये कैसे हो सकता है। भाषा सोचने महसूस करने और चीजों से जुड़ने का एक उत्तम साधन है। रियलिटी यही है दोस्तों, आंसर यही जाएगा। अगर ये ctet exam में दोहराता है तो ये एग्जाम में क्वेश्चन आप इसको टिक करें, क्योंकि भाषा को आप जब देखते हो तो पढ़ते लिखते जरूरी नहीं है। भाषा को पढ़ते पढ़ा जा सकता है क्या?
भाषा को पढ़ा जा सकता है, चलो पढ़ा जा सकता है। क्या लिखा जा सकता है, क्या लिखा जा सकता है। लेकिन अगर मैं इसको सभी में सोचने में कन्वर्ट कर दूं और चीजों की बात करें महसूस करने में, और क्या है, चीजों से जुड़ने का उत्तम साधन है। जब भी कोई चीज आती है, कोई भी चीज आप अपनी आंखों से देखते हो तो आपके मुंह से वही लैंग्वेज निकलती है, चीज रखी है तो चीजों से जुड़ते हो, वही आपके मुखारबिंदु से भैया वर्ड निकलते हैं। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर अठारह, भाषा सीखने का व्यवहारिक व्यवहारवादी दृष्टिकोण किस पर बल देता है? भाषा सीखने पर व्यवहारवादी जो दृष्टिकोण है वो अनुकरण पर बल देता है। यह वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका मतलब होता है नकल करना। भाई मैंने आपको बताया था कि भाषा बच्चा लोगों की मदद से सीखता है, अपने परिवेश में सीखता है। भाषा अपनी माता से बच्चा सीखता है, अपने पिता से, दादा से, दादी से, बहन और भाई से सीखता है, और बाद में पड़ोस, परिवेश और खेल के मैदान से सीखता है। कैसे? नकल करके, अनुकरण करके। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हमारी कक्षा में बच्चे भिन्न भिन्न भाषिक पृष्ठभूमि से आते हैं, अतः उनकी भाषा को भी कक्षा में सम्मान दिया जाना चाहिए। कितनी जबरदस्त बात लिखी है, मुझे तो ऐसा लगता है यही आंसर हो जाएगा। उनकी भाषाओं को सीखना सभी शिक्षार्थियों के लिए अनिवार्य है। मैंने कहा अनिवार्य तो कभी लेना ही नहीं है। अनिवार्य का मतलब यह है कि बच्चे यार छोटे हैं और उनको यहां पर आप प्रेशर दे रहे हो। भाषा की पाठ्य पुस्तक में उनकी सभी भाषाओं के शब्द वाक्य होने अनिवार्य हैं। फिर से आ गया यार, फिर से आ गया अनिवार्य। अब मेरे पास ऑप्शन ए ही बचा है तो हमारे पास ऑप्शन ए ही लेना है। क्लियर है? ये ट्रिकी वर्ड है, कुछ याद रखना। अनिवार्य, केवल, मात्र ही, जटिल, ये सब नहीं लेने हैं अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पॉजिटिव वे में पूछा जाता है। ट्वेंटी नंबर, इनमें से प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका क्या है? इनमें से प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका किसी पाठ की पांच पंक्तियां पढ़वाना, बच्चों को चित्र वर्णन और प्रश्न पूछने के अवसर देना, बच्चों से पत्र लिखवाना, बच्चों से प्रश्नों के उत्तर लिखवाना। अब गाइस अगर बात करें तो बड़ा आंसर अगर देखा जाए एक तरीके से तो हमारा ट्वेंटी में बी जाएगा। तो मैंने कहा क्या दिक्कत है यार, नहीं आ रहा है, अवसर देना अगर तुरंत मिल जाए, प्रोत्साहन मिल जाए तो आंख बंद करके आंसर मार देना, क्वेश्चन बस पॉजिटिव में पूछा जाए। याद रहे इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा बी के साथ। रोहित एक बच्चा है, पढ़ते समय अनेक बार अटकता है, उसे पढ़ने में कठिनाई होती है, उसकी समस्या मुख्यतः किससे संबंधित है?
अब मैंने आपसे ये कहा है कि जब भी बच्चा किसी डिसेबिलिटी का यहां पर एग्जाम्पल पूछा जाता है, किसी डिसेबिलिटी का शिकार होता है, यानी अधिगम अक्षमता की बात कर रहे हैं, लर्निंग डिसेबिलिटी, एक चैप्टर से क्वेश्चन आएगा, ये लिख लीजिएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर गणितीय में कमजोर है तो डिस्कैलकुलिया होगा, अगर लिखने में कमजोर है तो डिस्ग्राफिया होगा, अगर वो पढ़ने में कमजोर है तो वो डिसलेक्सिया होगा। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर डिसलेक्सिया, यानी अगर पढ़ नहीं पा रहा है, अटक रहा है तो डिसलेक्सिया। अगर क्वेश्चन में नोट कर लेना, अगर क्वेश्चन में यहां पर लिखा होता बच्चा लिखने में समस्या कर रहा है तो लिखने के लिए आप डिस्ग्राफिया लगाते। लो फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर सी जाएगा, न कि डी जाएगा। आगे बात करें 22, कौन सा प्रश्न बच्चों की भाषा क्षमता का सही आकलन करेगा? कितना जबरदस्त क्वेश्चन है, और अगर मेरी ट्रिक आज अपनाओगे आप तो क्वेश्चन एग्जाम में ये वाला क्लियर कर जाओगे। बोले कैसे यार? मैंने कहा देखो यार, एकदम से क्वेश्चन बोले आ, कि समय नहीं बचा है, ओ एम आर सीट आपकी भर नहीं पाई है और आपकी कॉपी जमा हो रही है एग्जाम हॉल में। तो मैंने आपसे कहा कि अपने 20 से 25 नंबर अगर मुझसे आप पढ़ते हो तो मैं 20 से 25 नंबर मैं ये वादा करता हूं कि मैं बढ़वा दूंगा। अब बोले क्वेश्चन भी सर नहीं पढ़ पाया, तो भाई बच्चों ने क्या किया, क्वेश्चन छूट रहे थे तुरंत आंसर में गोला भर दिया कि भाई बड़ा आंसर है, सटीक आंसर है। अब कहोगे सर ये कौन सी मूर्खता वाली बात कर दी। हम हर स्थिति के लिए आपको तैयार करते हैं, हम मानसिक, शारीरिक, भावात्मक और आपको ज्ञानात्मक रूप से तैयार करते हैं। इसलिए हमारा एक ही उद्देश्य है, आप किसी भी तरीके से ब्रिलियंट तो आप हैं ही, किसी भी तरीके से पास हो जाओ। आप क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, कौन सा प्रश्न बच्चों की भाषा क्षमता का सही आकलन करता है? लड़की ने किसके दाम नहीं बताए, आप केवल आंसर दे दोगे कि सेव के नहीं बताए। लड़की टोकरी में क्या बेच रही थी, आप कह दोगे सेव बेच रही थी या कुछ बेच रही थी। आजकल आम का कितना दाम है, आप कह दोगे चालीस रुपए, पचास रुपए, बीस रुपए, तीस रुपए, फला फला। लेकिन हम क्षमता का सही आकलन अगर करना चाहते हैं, यदि तुम आम बेचोगे तो उसके कितने दाम लोगे और क्यों, यहां पर बेचोगे तो उसके कितने दाम लोगे, पहले तो ये बताइएगा और क्यों लोगे, तो इससे क्या होगा, भाषा क्षमता का आकलन सही हो जाएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर 23, प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम कैसा होना चाहिए? यह क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा, आज लिख लीजिएगा। वो किसी भी पैडागोजी में आ जाए, एनवायरमेंट में आ जाए, हिंदी में आ जाए, मैथमेटिक्स में आ जाए, तो प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम होना चाहिए, बाल केंद्रित होना चाहिए, या बच्चे की मातृभाषा, मदर लैंग्वेज, मदर टंग पर आधारित होगी। 23 का डी के साथ होना चाहिए। 24 देखिएगा, 24 आपके यहां पर एक पैडागोजिकल क्वेश्चन आ गया था कि किस शब्द में एक प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है, तो मैं कह सकता हूं कि एक प्रत्यय है आपका स्वाभाविक, जैविक, प्राकृतिक, लेकिन भयिक नहीं होता है, इसलिए इस क्वेश्चन को भी पैडागोजी में रखा गया था, ठीक है ना, क्वेश्चन कठिन था। 25 देखिएगा, अपराध शब्द में कौन सी संज्ञा है? 25 के बाद जो 15 क्वेश्चन आएंगे जबरदस्त पैडागोजी के होंगे, बहुत जबरदस्त पैडागोजी बोले तो एकदम लल्लन टाप जो एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं।
अपराध शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो अपराध शब्द में भाववाचक जो चीजें हमें दिखती नहीं है वो भाववाचक की श्रेणी में जाती हैं। आगे पंद्रह क्वेश्चन का एक और मॉक टेस्ट है, बहुत तेजी से देखना है और एग्जाम को फतेह कर जाना है। देखो लाइक नहीं किया है और सब्सक्राइब जरूर कर दे, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर रखते हैं, ये पंद्रह प्रश्न पांच मिनट में करेंगे, पांच मिनट के अंदर हम पंद्रह प्रश्न करेंगे। बहुत बार पूछे गए प्रश्न है ये पंद्रह चुनिंदा प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि श्रवण एवं वाचन कौशल के विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होगी? ऐसी कौन सी गतिविधि है जो श्रवण यानी सुनना और वाचन माने बोलना, उसके लिए सबसे बेस्ट होगी? प्रश्नोत्तर सत्र आयोजित करना, रेडियो समाचार सुनना, कहानी सुनाकर उस बच्चों की उस पर बच्चों की प्रतिक्रिया जानना, या हाव भाव के साथ कविता बुलवाना। आंसर किसके साथ जाएगा? सी के साथ। मैंने कहा आपसे बड़ा आंसर, सटीक आंसर, क्योंकि अगर आप कहानी को सुनवाओगे और बच्चों की फिर कहोगे बच्चों इससे आपने क्या सीखा, इससे प्रतिक्रिया उनकी जानने की चेष्टा होगी और आपको उनकी भाषा का आकलन पता चल जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। चैनल को अपना परिवार का सदस्य, यानी अगर हम बात करें परिवार माने, और मुझे अपने परिवार के सदस्यों यानी आपसे मिलने की खुशी तब होगी जब अगले साल तक आप सिलेक्शन लेकर रहोगे, यानी सिलेक्शन तो भैया मुट्ठी में ही है, ये बात रख लीजिए दिमाग में। सेकंड ऑप्शन है, सेकंड क्वेश्चन है, बाड़ी कैसी होती है? अब देखो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया और बच्चों ने कई बार कमेंट किया कि सर इसका क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, किताबों में क्या ये सही है? बिल्कुल ठीक है यार, देखिएगा हर क्वेश्चन किताब में भी गलत नहीं होता। याद रखिएगा बाड़ी हमेशा स्थिर माना जाता है। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे कि नहीं अस्थाई होती है, बिल्कुल नहीं, अगर आप अस्थाई कर दोगे तो भाई सीटेट भी आपको अस्थाई फेल कर देगा, तो इसलिए आंसर जाएगा सी के साथ। क्वेश्चन नंबर थर्ड, घनश्याम पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है। यह भाषाई व्यवहार दर्शाता है कि वह अटक अटक कर ही पढ़ सकता है। कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है। पुनरावृत्ति का मतलब है कि चार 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 फिर आगे पांच, मतलब तीन बार कहने के बाद है कि एक ही बार को बार बार दोहराना। वह समझने के साथ पढ़ने की कोशिश करता है, उसे लंबे शब्दों की पढ़ने में कठिनाई होती है, वह पढ़ने में अधिक समय लेता है। तो मैं कह सकता हूं कि मुझे कभी भी कोई भी ऑप्शन को किसी भी बच्चे के बारे में हमें निगेटिव नहीं सोचना। हमने देखो बहुत सारे बच्चों ने ये सोच लिया होगा कि भाई पहला ऑप्शन होगा, कभी नहीं निगेटिव अगर ले लिया तो सी टेट तुमको पटक देगा उठा के। बोले कैसे? मैंने कहा बड़ा ऑप्शन है, सटीक आंसर है, वह पढ़ने की कोशिश कर रहा है ना, और बच्चे तो चुप बैठे ना, वह पुनरावृत्ति तो कर रहा है यार, पढ़ने की कोशिश कर रहा है, यही पॉजिटिव है, यही बच्चों में के बारे में आपको पॉजिटिव सोचना है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर फोर, बहुभाषी कक्षा से तात्पर्य क्या है? बहुभाषी कक्षा से तात्पर्य क्या है, जवाब दीजिएगा।
जिसे, जिस कक्षा के शिक्षक शिक्षिका दो या दो से अधिक भाषाएं पढ़ लिख सकते हो, जिस कक्षा में कम से कम दो भाषाओं में पाठ्यपुस्तक उपलब्ध हो, जिस कक्षा में प्रत्येक बच्चे के घर की बोली को सम्मान दिया जाता है, तो मैं कह सकता हूं दोस्तों कि यहां पर, यहां पर क्या है, अच्छा एक ऑप्शन और होना चाहिए, एक ऑप्शन और होना चाहिए, एक ऑप्शन और होना चाहिए, जहां बहुत सी भाषाओं का अध्यापन किया जाता है। ऐसा कुछ नहीं है। यहां पर मुझे यही लग रहा है कि अगर बच्चे की बोली को सम्मान दिया है, मैंने कहा बच्चा सर्वोपरि होना चाहिए और आप ctet exam को क्रैक कर जाएंगे। आंसर जाएगा सी के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 5, कविताएं सुनी सुनाई जाएं, इनमें कौन सी क्रिया है? अब यह क्वेश्चन भी पेडागोजिकल कॉन्सेप्ट में था पिछली बार। कविताएं सुनी सुनाई जाएं, इसमें आपका सकर्मक क्रिया है, क्योंकि चीजें जब कर्म के साथ होती हैं तो सकर्मक होता है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 6, संज्ञान के स्तर पर विकसित डॉट डॉट अन्य भाषाओं में आसानी से अनुदित होती रहती हैं। क्या अनुदित होती होता रहता है, बताइए बताइए। जी हां, बहुत बढ़िया। संज्ञान के स्तर पर जो विकसित भाषा क्षमता है, भाई भाषाओं में हम भाषा क्षमता को ही तो लेंगे, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार्य क्या है? चारों में सबसे जबरदस्त क्या है? भाषा का महत्वपूर्ण प्रकार्य क्या कार्य है? अगर भाषा बोलना, लिखना, सुनना आपको सब कुछ आता है, लेकिन आप भाषा को अभिव्यक्ति नहीं कर पा रहे हो, आप भाषा को एक दूसरे के सामने खड़े तो हो लेकिन अपने शब्दों को बोल नहीं पा रहे हो एक दूसरे से, मतलब क्या है, अपने विचार को आप संप्रेषित ही नहीं कर पा रहे हो और आपको ज्ञान काफी है, तो मैं कह सकता हूं यह सबसे बेस्ट आंसर होगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 8, भाषा शिक्षण को डॉट डॉट संदर्भ में रखकर देखने की आवश्यकता है। वीडियो को लाइक करें, नीचे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ें। अगर ctet exam करने की एक ट्रिक वीडियो आपको देखनी है तो नीचे लिंक में आपको ट्रिकी वीडियो कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी कि ctet में क्रैक कैसे करें। जो 5 ऐसे महत्वपूर्ण टिप्स मैंने दिए हैं कि 5 अगर टिप्स आप फॉलो करोगे तो ctet क्रैक कर जाओगे। एग्जाम के पहले वो tips and tricks comment box में जरूर देखें, कहां पर मैंने लिंक दिया है। भाषा शिक्षण को संदर्भ में रखकर, भाषा शिक्षण को ऑप्शन नंबर ए बहुभाषी संदर्भ में रखकर देखने की आवश्यकता है। क्वेश्चन नंबर 9, अभी मैंने आपको डिसलेक्सिया बताया था। डिसलेक्सिया होता है बोलने में समस्या, यानी पढ़ने में समस्या। जब हम चीजों की बात करते हैं, हम अटक अटक कर पढ़ते हैं, हम चीजों को गलती से कुछ और पढ़ लेते हैं। डिसग्राफिया से प्रभावित बच्चों को लिखने में समस्या होती है और लिखने के लिए ऑप्शन नंबर हम 3 को लॉक करेंगे, क्योंकि ग्राफिया ग्राफ को लिखा जाता है, ऐसे ट्रिक आप लगा सकते हो। क्वेश्चन नंबर 11, भाषा शिक्षण का मूल आधार क्या होता है?
भाषा शिक्षण का मूल आधार होता है मौखिक और लिखित, यही दोनों होते हैं। जब आप सामने होते हो तो चीजों को बोलकर आप कहीं ना कहीं संप्रेषित करते हो, जब आप बहुत दूर होते हो, डिस्टेंस में होते हो, तो चीजें आपके सामने बोलने के अलावा एक विकल्प होता है, आप किसी चीज को मेल करते हो, आप किसी चीज को व्हाट्सएप करते हो, या आप किसी चीज को फैक्स करते हो, या आप किसी चीज को क्या करते हो, व्हाट्सएप करते हो, फेसबुकिंग मैसेज भेजते हो। तो यह लिखित, लिखित जो है अभिव्यक्ति है, लिखित बातचीत है। इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर थ्री के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर बारह, सुनने और लिखने की कुशलता का आकलन करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? सुनने और लिखने की कुशलता का आकलन करना, कविता सुनकर प्रश्नों का उत्तर लिखना, सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना, बड़ा आंसर, सटीक आंसर। अगर अपने शब्दों में लिखोगे तो सबसे जबरदस्त तरीका होगा और इससे जबरदस्त तरीका हो ही नहीं सकता। आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर टू के साथ। क्लियर है? आगे बात करें क्वेश्चन नंबर तेरह, भाषा अधिगम के कारक कितने होते हैं? भाषा विज्ञान, व्याकरण, भाषा कौशल या फिर ऑल एवं। लॉक कीजिएगा, जवाब दीजिएगा, आंसर क्या होगा? भाषा अधिगम के कारक कितने होते हैं? तो भैया आंसर ऑप्शन नंबर फोर के साथ, क्योंकि सभी पॉजिटिव हैं। व्याकरण को इसलिए पॉजिटिव लिया है क्योंकि अधिगम में व्याकरण भी आ जाता है जब बच्चा बड़ा होता है, माध्यमिक स्तर पर जाता है। इसलिए हमसे जब क्वेश्चन में बच्चे और शिक्षक के बीच में पूछा जाए तब हम व्याकरण को निगेटिव मानेंगे। जब दो या दो से अधिक ऑप्शन सही हो तो हमें व्याकरण को सही करना होगा, जब क्वेश्चन में उपयुक्त सभी ऑप्शन में दिया हो। हिंदी भाषा में आकलन का उद्देश्य नहीं है। भाषा सीखने के संदर्भ में प्रत्येक बच्चे की विशेष आवश्यकता की पहचान करना, भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया को उन्नत बनाना, भाषागत त्रुटियों को ही पहचान करना। अब देखो यहां पर इतना ट्रिकी वर्ड है, मेरा अगर ट्रिकी वर्ड फेल हो जाए ना तो पढ़ना छोड़ दूं मैं। बोले साहब कैसे, ऐसी बात थोड़ी ना हो सकती है। मैंने कहा ऐसी बात है यार, हमने क्या बताए थे, केवल, ही, जटिल, अनिवार्य, ऐसे वर्ड बताए थे ना। तो यार देखो इसमें ही लिखा है, बच्चे की भाषागत त्रुटियों को ही पहचान करोगे आप क्या, और जो बच्चे ने अच्छा किया है उसकी प्रशंसा नहीं करेंगे क्या? इसलिए आपको नहीं बोला था तो आंसर भी ऑप्शन नंबर थ्री के साथ चला जाएगा साहब, है ना। बहुत अच्छे। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर पंद्रह, और ये रहेगा इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन, और मेरे हिसाब से ट्वेंटी फाइव और one five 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 one zero two एक थ्री और फोर, चालीस क्वेश्चन हो जाएंगे आपके, ठीक है। ये चालीस क्वेश्चन पैडागोजिकल कॉन्सेप्ट हैं, जहां पर जाओगे आप धूम मचा दोगे।
बस इतना करना है आपको कि आप सभी को मैं बताना चाहता हूं कि लाइक और सब्सक्राइब करें या ना करें, हर घर में चिराग जलना चाहिए, हर घर में रोशनी आनी चाहिए। एक एक बहन एक एक भाई के मोबाइल में शेयर आपको करना, जितने बच्चे आपसे जुड़े हैं, बस इतना करना, भगवान भी आपका बेहतर करेगा। आपके विचार से प्राथमिक स्तर पर उत्कृष्ट लेखन का कार्य का उदाहरण क्या है? तो यहां पर किसी आंखों देखी घटना का सहस्र वर्णन करना, लिखित वर्णन करना, आंखों देखी घटना को जबरदस्त तरीके से आप कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए वो वीडियो थी जिसको हम बोर्नविटा वीडियो साबित कहते हैं, साबित करते हैं। इसलिए याद रहे, GURUJI WORLD EXAM STUDY कभी ना रुका था, कभी ना थका था और कभी ना बरसाती मेढक की जैसे बोला था। याद रखें, उसने हमेशा साल भर पढ़ाया है और साल भर उसकी वीडियोज आती रहती हैं, इसलिए हम एग्जाम के समय ही वीडियो को नहीं लाते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि टीचर की योग्यता को पहचाने। हम ये नहीं कहते हम बेस्ट हैं, टीचर यूट्यूब पर सबसे बेस्ट से बेस्ट पढ़े हैं, लेकिन आपको चुनाव करना है कि आपको वो पढ़ना है कि जो एग्जाम के समय जो मैराथन चलाते हैं, आपको वो पढ़ना है जो पूरे साल एक मेहनत एक स्टूडेंट के ऊपर करता है। Love you guys, thanks for watching video GURUJI WORLD EXAM STUDY. आप सभी के माता पिता परिवारों को मेरा जय हिंद, इंकलाब जिंदाबाद, वंदे मातरम। नीचे लिंक है ctet को कैसे क्रैक करें, वो लिंक के माध्यम से उस टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो को जरूर वॉच करें।